हेलो बच्चा लोग, I hope आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। देखो आज की ना इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं आपकी क्लास फर्स्ट की English का Chapter नंबर 2। वैसे यूनिट नंबर 7 है ये, वैसे यहाँ पे Chapter नंबर 2 है ये। ओके, तो चलो हम आज की वीडियो में इस वाले Chapter को कंप्लीट करने वाले हैं। इस वाले वीडियो को बहुत ध्यान से आप लोग देखना, जो इसके प्रीवियस सारे ही चैप्टर्स हैं आपकी बुक के, वो मैं सब कुछ कंप्लीट कर चुकी हूँ। अगर वो आप लोगों ने ना देखे हो तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से सारी ही चीज़ें देख सकते हैं, सारी वीडियोस, एक्सरसाइजेस सब कुछ मैंने कंप्लीट करा रखा है। ओके, तो चलो हम आज की वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। इसका नाम है the food we eat, वो खाना जो हम खाते हैं। फूड का मतलब खाना, ठीक है, जो हम खाना है, जैसे रोटी है, सब्जी है, दाल है, इडली है, ये सब खाना। और ईट का मतलब होता है जो हम खाते हैं, लाइक हमारे मुंह में जो हम खाना खाते हैं उसे हम बोलते हैं ईट। तो the food we eat, जो खाना हम खाते हैं, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पर क्या है ना, ये बहुत सारे ना बच्चे बैठे हुए हैं। अब ये सारे ही बच्चे आपस में लंच कर रहे हैं एक साथ। अब जैसे कि आप लोग क्लास में लंच करते हो तो कोई बच्चा कुछ लेके आता है, कोई बच्चा कुछ लेके आता है। ऐसा तो नहीं होता ना कि सारे बच्चे सेम चीज़ें लेकर आए, नहीं होता ना ऐसा। हाँ, तो देखो ऐसा ही है, यहाँ पर भी ना सब बच्चे अलग अलग चीज़ें लेकर आए हैं। चलो एक बार देखते हैं कि सारे बच्चे क्या क्या लेकर आए हैं, ठीक है। चलो देखते हैं। देखो ये बच्ची बोल रही है, ये लड़की है, ये बच्ची बोल रही है I have पूरी विद आलू सब्जी। ये बच्ची बोल रही है कि भाई मेरे पास पूरी है आलू की सब्जी के साथ। आलू की सब्जी आप लोग खाते होंगे ना, आलू टमाटर, तो उस सब्जी के साथ इस लड़की के पास पूरी है, है ना, पूरी कचौड़ी। तो बच्ची बोल रही है मेरे पास पूरी है आलू की सब्जी के साथ, ठीक है। अब ये दूसरा लड़का क्या बोल रहा है, ये बच्चा बोल रहा है I have roti with सब्जी, मेरे पास रोटी है। रोटी मतलब चपाती, जो हम रोटी खाते हैं विद सब्जी, सब्जी के साथ, कोई सी भी सब्जी हो सकती है। इस वाले बच्चे ने कहा था कि आलू की सब्जी है, इसने कहा बस रोटी के साथ सब्जी है, ठीक है। अब ये जो थर्ड बच्चा है ये बोल रहा है, देखो इसके पास क्या फ्रूट्स है, तो बच्चा क्या बोल रहा है, I have fruits, मेरे पास फ्रूट्स हैं, फल हैं, फल बहुत सारे। तो यहाँ पे संतरा है, है ना, ये एप्पल है, ये ग्रेप्स हैं छोटे छोटे। तो ये बच्चा क्या बोल रहा है, I have fruits, मेरे पास फ्रूट्स हैं, ठीक है। अब देखो ये जो बच्ची है ये क्या बोल रही है, I have गोडक। गोडक क्या होता है ना बच्चों, जो छोटे छोटे से हमारे लड्डू होते हैं ना, उसे हम कह देते हैं गोडोक। क्या कहते हैं उन्हें हम, गोडोक। तो ये बच्ची बोल रही है I have गोडोक, ठीक है, ओके। देखो यहाँ वाइट वाइट रखा है ना यहाँ पर इस बच्ची की इसमें, ठीक है, तो उसे हम बोल देते हैं जिन्हें अभी हमें उबालना होता है, उबले हुए होते हैं ये, ओके। अब देखो यहाँ पर ये जो लड़की है ये बोल रही है I got idli with chutney. अब देखो ये टेस्टी से खाना है ना, इडली आप लोग खाते होंगे अपने घर में, वाइट कलर की होती है ना, देखो ये इस बच्ची के हाथ में भी यहाँ पे रखी हुई है, ऐसे गोल गोल होती है ये इडली, और साथ में या तो सांभर होती है या फिर उसकी वाइट कलर की चटनी होती है। तो बच्ची बोल रही है I got idli, मैं इडली लाई हूँ चटनी के साथ, ठीक है।
अब देखो ये जो बच्चा है ये क्या बोल रहा है, I have chila in my box, मतलब मेरे जो टिफिन बॉक्स है, ये रहा इसका बॉक्स, ये बच्चा कह रहा है मैं तो चीला लाया हूँ, मेरे पास चीला है, है ना। ओके, अब ये जो बच्ची है देखो इसके हाथ पे, इस पेट पे हाथ है और ये बच्ची थोड़ी सी उदास लग रही है, बाकी सब बच्चे स्माइल कर रहे हैं ना, लेकिन ये वाली बच्ची थोड़ी उदास लग रही है। अब देखो वो क्यों उदास है अभी बताऊंगी आगे। देखो अब यहाँ पे क्या बोल रहा है, ये जो बच्चा है ये बोल रहा है I have brought gobi paratha, मैं लाया हूँ, ब्रॉट का मतलब लाना, तो बच्चा बोल रहा है मैं लाया हूँ गोभी का पराठा। ठीक है, समझ में आया। अब अब ये बच्ची क्यों सैड है, आप लोग सोचो भाई ये सारे ही बच्चे कुछ ना कुछ खाना लेकर आया है ना, लेकिन ये बच्ची पेट पे हाथ रख के ना सैड है, तो क्यों है? क्योंकि ये कुछ भी खाने के लिए नहीं लाई, इसलिए ये बच्ची सैड है। अभी देखो क्या बोलते हैं, इतना समझ में आया ना, चलो आगे देखते हैं। हाँ देखो अब ये बच्ची क्या बता रही है, my mother is sick, no lunch for me. तो अब ये बच्ची बोल रही है मेरी मम्मा सिक है। सिक का मतलब क्या होता है, एस आई सी के मतलब होता है बीमार। इसकी मम्मा जो है वो बीमार है, तो वो कह रही है नो लंच फॉर मी, मेरे पास कुछ भी नहीं है, मैं लंच नहीं लाई, मेरे पास लंच नहीं है। ठीक है, तो कह रही है भाई मेरी मम्मा बीमार है तो लंच कौन बनाता, तो लंच वो नहीं लाई। तो ये बच्चा आप कह रहा है उसकी हेल्प कर रहा है, have my पराठा, लो आप मेरा पराठा खा लो। ठीक है, बच्चा ऐसा कह रहा है, तो ये कह रही है thank you. फिर ये वाला बच्चा कह रहा है टेक my चीला, आप मेरा चीला खा लो, तो फिर ये कह रही है thank you, है ना। आप भी ऐसे करते होंगे, अपने फ्रेंड्स की हेल्प करते होंगे। ठीक है, तो ये था ये छोटा सा आपका चैप्टर जिसमें हमने क्या देखा कि भाई जो बच्चे हैं टिफिन बॉक्स में अलग-अलग खाना लेकर आए हैं, तो सब आपस में बैठ के खाना खा रहे हैं और बता रहे हैं कि मैं क्या-क्या लाया हूँ। एक बच्ची आलू, आ, आलू की पूड़ी, सॉरी पूरी और आलू की सब्जी लाई है, एक बच्चा रोटी सब्जी, एक फ्रूट्स, गोदक, इडली और चटनी, गोभी का परांठा, एक बच्ची कुछ नहीं ला पाई, उसकी मम्मा बीमार है, और एक बच्चा चीला लाया है। ठीक है, चलो अब आते हैं हम साइड वर्ड्स पे, कुछ वर्ड्स पे नजर मारते हैं। फ्रॉम, फॉर, फ्रॉम मतलब वहाँ से, ठीक है, वहाँ से, ठीक है, तो फॉर के लिए, दैम, वो सब, there, they, has, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पे कुछ ना हेल्पिंग वर्ब्स होते हैं जो कि आप धीरे धीरे करके समझोगे। यहाँ पर ये जो नए शब्द हैं, जो ये न्यू वर्ड्स होते हैं ना, ये आप लोगों को समझने होते हैं। हैव का मतलब होना, thank you का मतलब, thank you हम कब बोलते हैं किसी को, भाई जब हम thank you बोल रहे होते हैं कि आपका शुक्रिया, है ना। शेयर करने का मतलब होता है कुछ आपस में शेयर करना, बांटना, ठीक है। आप लंच, लंच का मतलब क्या होता है, दोपहर का खाना। अच्छा बताओ सुबह के खाने को क्या बोलते हैं, ब्रेकफास्ट, यस वेरी गुड। सुबह को क्या बोलते हैं, ब्रेकफास्ट। अच्छा अब आप लोग ना मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि रात के खाने को क्या बोलते हैं। सुबह के खाने को हमने क्या बोला, ब्रेकफास्ट। दोपहर के खाने को क्या बोला, लंच। अब रात के खाने को हम क्या बोलते हैं, ये आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ। ओके चलो, सिक्का मतलब होता है बीमार, फ्रूट्स मतलब फल, टुडे मतलब आज, सेंट मतलब भेजना और स्माइलिंग मतलब स्माइल करना।
ओके, चलो चैप्टर हुआ खत्म, एक्सरसाइज पे आए। चलो फर्स्ट है यहाँ पे answer the questions. First question number क्या है, where do you sit when you have lunch at school. यहाँ पे क्वेश्चन आपसे पूछ रहे हैं कि आप लोग कहाँ बैठते हो जब आप लोग स्कूल में लंच करते हो। तो जब आप लोग स्कूल में लंच करते हो आप लोग कहाँ बैठते हो? अच्छा आप देखो कुछ बच्चे होंगे जो कि ग्राउंड में बैठते होंगे, है ना, ऐसा होगा। कुछ स्कूल्स में ऐसा होता है कि क्लास में ही बैठते हैं। तो आप लोग मुझे बताओ कि आप लोग कहाँ बैठते हो, क्लास में बैठते हो अपने डेस्क पे या फिर ग्राउंड में बैठते हो? ओके, अब सेकंड क्वेश्चन क्या है, how do you share your food with your friends. आप अपने फ्रेंड्स के साथ अपना खाना कैसे शेयर करते हो? भाई शेयर करते हो पहले तो ये बताओ, ठीक है, अगर क्या करते हो तो कैसे करते हो आप लोग ये बताओ, ठीक है। अब जो थर्ड क्वेश्चन है दिस, वैसे यहाँ पे ना ये होना चाहिए डू यू शेयर, यहाँ पे ना हाउ वैसे नहीं था शायद, मैंने एक बुक में देखा था, यहाँ पे सिर्फ है कि डू यू शेयर, क्या आप शेयर करते हो खाना अपने फ्रेंड्स के साथ, ठीक है। अब देखो थर्ड क्वेश्चन क्या है, when you were hungry did anyone share food with you. अब देखो क्या पूछ रहा है कि व्हेन यू वर हंग्री, जब आप हंग्री मतलब भूखे, जब आप भूखे होते हो तो क्या कोई आपके साथ खाना शेयर करता है? अब बताओ, ये आप लोग सोचो कि भाई आपके जो फ्रेंड्स हैं, अगर आप किसी दिन खाना नहीं लेके जा पाए हो तो आपके फ्रेंड्स आपके साथ खाना शेयर करते हैं, बताओ करते हैं तो येस और नहीं करते हैं तो नो। ओके, चलो अब हम लोग थोड़ा सा पढ़ते हैं। Think of words for the pictures and read aloud. अच्छा देखो आप लोग को याद होगा हमने जो एक इससे पहले जो फार्मर्स वाला चैप्टर था उसमें हमने देखा था ना कि ऐसे करके वहां पर भी ना ऐसे ये बने हुए थे पिक्चर्स बीच में और आगे सेंटेंसेस लिखे हुए थे, फिर हमने बताए थे। अगर आप लोगों ने वो फार्मर्स वाली जो एक उसका जो बेटी का जो फार्मर है उसके पिताजी फार्मर है, अगर आप लोगों ने अब फार्म वाली जो वीडियो है और जो फार्मर वाली वीडियो अगर आप लोगों ने वो नहीं देखी है तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से देख सकते हो। अब देखो यहाँ पे हम इसे पढ़ते हैं, वी ईट। अब देखो ये क्या है, ये मैंगो है, है ना, ये पाइनएप्पल है, ये ऑरेंज है, ये हमारे गुलाब जामुन, जो गुलाब जामुन नहीं, जो छोटे वाले जो ग्रेप्स होते हैं पर्पल वाले, ये वो है, ये ये हमारे क्या है, ये एप्पल है, है ना, और ये बनाना है। तो क्या है, ये सब फ्रूट्स हैं। ओके, एंड और ये सब क्या है, वेजिटेबल्स हैं, ये सब क्या है, वेजिटेबल्स हैं, ठीक है। जो एक चैप्टर था ना visit in the market, yes मैं उसका नाम नहीं याद कर पा रही थी। अब विजिट इन द मार्केट एक वो वाला चैप्टर है, उसमें हमने इस तरह से एक्सरसाइज करी है। अगर आप लोगों ने एक्सरसाइज नहीं करी है नीचे लिंक है, जाकर देख लो। ओके, अब देखो we eat fruits and vegetables which farmers grow, जो कि फार्मर उगाते हैं फ्रूट्स और वेजिटेबल्स वो हम खाते हैं, ठीक है। अब देखो सम फार्मर्स कीप, अब जो कुछ जो फार्मर्स हैं वो क्या रखते हैं, जो कुछ फार्मर्स हैं वो क्या रखते हैं, जो मधुमक्खी का जो छत्ता होता है ना वो लोग वो रखते हैं। अब देखो फिर क्या है, we got honey from honey bees. ये क्या है, हनी बीज है ये। Okay, some farmers keep cow. अब जो कुछ जो फार्मर्स होते हैं वो काउज रखते हैं और काउज से हमें क्या मिलता है, वी गेट मिल्क, दूध मिलता है फ्रॉम गाय से, है ना। वी मेक कर्ड, कर्ड क्या होता है, C U R D, curd होता है दही। एंड बटर माने कि जो बटर होता है ना, अमूल का बटर आता है येलो कलर का छोटा सा, वो बटर, ठीक है, फ्रॉम द मिल्क। तो मिल्क से ही हमारा दही बनता है, मिल्क से ही हमारा आगे चल के पहले हम उसको बटर बनाएंगे, फिर उसको हम जो मलाई चलाएंगे, फिर हमारा उससे घी बनेगा। तो मिल्क से ही बहुत सारी चीज़ें बनती हैं। और मिल्क कहाँ से आता है, काउ से आता है, बफेलो से आता है, गॉट से आता है, बहुत सारे एनिमल से आता है। यहाँ पे हमने किसकी बात करी है, काउ की, ठीक है। चलो अब हम देखो बच्चा क्या बोल रहा है, क्या बोल रहे हैं बुक वाले, we should say thank you to जो हमारे काउज हैं, हमें काउज को, हमारे फार्मर्स को हमें क्या बोलना चाहिए, thank you, उनका हमें शुक्रिया अदा करना चाहिए। ओके, अब क्यों करना चाहिए भाई, देखो फार्मर्स हैं वो काउस का ध्यान रख रहे हैं, फिर काउस से हमें इतना कुछ खाने को मिल रहा है, है ना, इतना कुछ हमें मिलता है, जैसे हमारा प्रोटीन आता है, बॉडी में न्यूट्रिशन आता है, दूध की कमी होती है पूरी होती है, ये सब चीज़ें होती है, इसलिए हमें फार्मर्स को जो काउज है उन्हें thank you बोलना चाहिए। अब फटाफट से हम इसे कर लेते हैं, बोलते हैं एक बार। ये देखो इडली और चटनी है, ये, ये सूप है, ये समोसा है, ये चपाती और ये थोड़ा अचार रखा है यहाँ पर, ये डोसा और सांभर है, ये ऐसे ही यहाँ पर रोटी सब्जी रखी है, ठीक है, ये यहाँ पर लड्डू है, ये गुजिया है, ठीक है, ये हमारी रोटी सब्जी है, फिर से ये दाल चावल है, ये जलेबी है, ये मफिन्स है, है ना। अब ये तो सबको पता है आजकल, ये क्या है बच्चों, मोमोज है, ठीक है, ये मोमो है, ठीक है। और ये हमारी नॉर्मल वही चटनी के साथ रोटी रखी है और ये सिंपल रोटी रखी है। अब आप लोग ये बताओ, name the food items you see in the picture. वो हम लोगों ने बता दिए, फूड आइटम्स के नाम बताने थे जो हमने यहाँ पिक्चर में देखे हैं, वो मैंने आप लोगों को बता दिए। जो सेकंड पार्ट है, which is your favourite sweet. अब आपकी फेवरेट स्वीट कौन सी, देखो स्वीट यहाँ पे कौन कौन सी रखी है, मीठी चीज। स्वीट का मतलब क्या होता है, मीठा, ठीक है। तो मीठा यहाँ पर क्या क्या था, गुजिया थी, लड्डू थे, है ना, जलेबी है मीठी, ठीक है, और ये मफिन्स है, जो केक होते हैं ना, मफिन्स आते हैं, ये वो थे। ये तीन चीज़ मीठी है, चार चीज़। आपकी क्या फेवरेट है, लड्डू, गुजिया, जो गुजिया होली के टाइम पे बनती है ना, ठीक है, ऐसी शेप की होती है ना, वो ऐसे करके जैसे इसमें बना रखी है पिक्चर में, ऐसे वाली, ठीक है, मफिन जो केक से होते हैं, और जलेबी। आपका क्या फेवरेट है ये आप लोग मुझे बताना। Okay, who cooks food at home, इसका मतलब है हू कुक मतलब कौन बनाता है खाना घर पे। आपके घर पे खाना कौन बनाता है, मम्मा या पापा? ज़्यादातर मम्मी, कभी कभी पापा, है ना, ठीक है। ओके, अब डी क्या है, do you pick up your plate after a meal. अब ये देखो बहुत अच्छी बात लिखी है, बहुत अच्छा आपसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं। Do you pick up your plate, क्या आप अपनी प्लेट उठाते हो, कब?
आफ्टर अ मील, मील मतलब खाने के बाद, आफ्टर मतलब बाद में। तो क्या पूछ रहे हैं वो कि क्या आप अपनी प्लेट खुद उठा के रखते हो खाना खाने के बाद? जो आपकी प्लेट होती है, जो आप जिसमें आप खाना खाते हो, क्या अपनी प्लेट को आप खुद उठा के रखते हो खाना खाने के बाद? अगर नहीं रखते हो तो आपसे थोड़ी कोशिश करो कि आप अपनी प्लेट को खुद उठा के रखो। ओके, मम्मा के हाथ में दे दो कि मम्मा ये लो मेरी प्लेट, ऐसे करके। चलो अब आते हैं हम बी पे, match the food item to its shape. अब हमें जो फूड आइटम है उसको उसकी शेप के साथ मैच करना है। मतलब ये अगर ये गोल है ना, तो यहाँ पे बताओ गोल कौन सा इनमें से, ये वाला है, ये वाला है, ये, ये वाला, तो हम इसको इससे मैच कर देंगे गोल गोल। अब ये देखो ये, ये कौन सा है, ये ब्रेड है, ये किस शेप की है, स्क्वायर है। क्या इस शेप की है? नहीं। फिर कौन सी है? यस, इस वाली शेप की है। अब ये समोसा है, समोसा किस शेप का है? ट्रायंगल, ऐसा दिख रहा है ना, ये भी ऐसा ऐसा और ये भी ऐसा ऐसा, तो ये रहा ट्रायंगल, हमने इसको इससे मैच कर दिया। अब देखो क्या है नेक्स्ट है यहाँ पे, say the names of special dishes you eat at home. आपको यहाँ पर नाम बताने हैं कुछ स्पेशल डिशेस के जो कि आप अपने घर पे खाते हो। वो चाउमीन हो सकती है, वो समोसा हो सकता है, ठीक है, वो जलेबी हो सकती है, वो कुछ भी हो सकता है जो आप अपने घर पे खाते हो। आपको उन्हें ड्रॉ करना है, कलर करना है, ठीक है, इस तरह से आपको करना है। आगे बढ़ते हैं, फटाफट से देखते हैं। फन विद वर्ड्स हैं ये। A, listen to the following words that your teacher will read out. ये मैं आप लोगों के लिए पढ़ती हूँ और आपको ये नोटिस करना है कि इसमें सिर्फ और सिर्फ ओनली वन सिलेबल, सिलेबल का मतलब क्या होता है ना बच्चों, वॉवल। क्या मतलब होता है, देखो मैं एक बार आपको बता देती हूँ। यहाँ पर सिलेबल का मतलब होता है vowel, V O W E L, vowel. Vowel क्या, वॉवल कौन कौन से होते हैं हमारे, बताओ कौन कौन से होते हैं? ए ई आई ओ यू, हमारे ये फाइव वॉवल्स होते हैं, है ना। तो ये जो फाइव के फाइव वॉवल्स हैं, समझ गए ना आप लोग, ये जो फाइव वॉवल्स हैं, अगर ये सिर्फ एक आते हैं, अगर सिर्फ एक है, अगर सिर्फ एक आ रहा है, मान लो ए आ गया, ई आ गया, आई ओ यू, तो उसे हम कहते हैं सिर्फ और सिर्फ एक सिलेबल है, मतलब एक वॉवल आ रहा है। अब देखो एम ए एन मैन, सिर्फ और सिर्फ एक वॉवल है। F double O D, dub O है ना, सिर्फ और सिर्फ ओ है, ओ ही है, मतलब एक वॉवल है। सी ए टी कैट, एक वॉवल है। एम ए टी मैट, एक वॉवल है। एस आई टी सिट, एक वॉवल है, है ना। ई ए टी ईट, यहाँ पर देखो, यहाँ पे दो वॉवल आ गए, यहाँ पे क्या आ गए, ए, दो, लेकिन यहाँ पे जो हम साउंड दे रहे हैं वो साउंड तो सिर्फ एक ही आ रही है ना, इसलिए वो क्या हो गया, ईट। हट माने कि हट क्या होती है, एच यू टी हट जो घर होता है। जी ओ गो मतलब जाना, सी ओ एम ई मतलब कम मतलब आना, ठीक है। अब देखो, अब आपको इन वर्ड्स को बोलना है। आप देखोगे कि इनमें दो वॉवल्स आ रहे हैं, दो सिलेबल हैं, दो यूनिट हैं, ठीक है। अब आपको वहाँ पे क्लैपिंग भी करनी है साथ साथ। देखो F farmer, F A R farmer, है ना, कैर रट, Market, brinjal, man go, है ना, ब्रेक फास्ट, है, दोनों अलग अलग वर्ड्स में एक ही यहाँ पे वॉवल आ रहा है, ठीक है। डिनर, डिनर, क्लियर हो गया। चलो अब इसको हम फटाफट से ये देखते हैं। Match the following images to the sentences. हमें इन इमेजेस को सेंटेंसेस से मैच करना है। देखो ये कैप है, काउ ब्राउन है, this cow is brown. Cow कौन सी है इनमें से बताओ, काउ कौन सी है? ये रही मैम, यस गुड, हमने इसे मैच कर दिया। अब जो नेक्स्ट यहाँ पे लिखा है दीज आर फोर ऑरेंजेस। अब ऑरेंजेस कहाँ है यहाँ पे बताओ, कहाँ है? ये रहे, मिल गए। तो अब हम इन्हें मैच कर देते हैं। देखो यहाँ पर कहाँ तो दूर हो गया ना, तो अब हम इन्हें मैच कर दिया। ओके, अब यहाँ पर है this is a purple cap. देखो कैप तो ऊपर थी ना, तो ये रहा, हमने इसको इससे मैच कर दिया, ठीक है। अब देखो क्या, this is my lunch. Lunch कौन सा है? ये रहा, तो ये रहा, हमने इसे मैच कर दिया। और फिर यहाँ पे लिखा है this is a green jeep, ये रही जीप, हमने इसको इससे मैच कर दिया, ठीक है। अब ये लास्ट क्वेश्चन रह गया। रिडल्स का मतलब होता है पहेली। रिडल्स का मतलब क्या होता है? पहेलियां। तो चलो इन्हें बुझाते हैं। क्या पूछ रहा है फर्स्ट में, आई एम अ फ्रूट, मैं एक फल हूँ। मेरा my name is my colour, मेरा नाम ही मेरा कलर है। <clears throat> देखो वो कह रहा है कि भाई मैं एक फ्रूट हूँ और मेरा नाम ही मेरा कलर है। हमने ऊपर भी देखा ना उसके बारे में, अभी हमने ऊपर देखा था ना, ये रहा ऑरेंज। अब देखो इसका ऑरेंज, ये फ्रूट का नाम क्या है? ऑरेंज, और इसका कलर भी कैसा है? ऑरेंज। तो यहाँ पर हम क्या भर देंगे? ऑरेंज। हम क्या लिखेंगे यहाँ पर? O R A N G E, orange, ठीक है। ओके, हमने यहाँ पे भरा ऑरेंज। अब देखो सेकंड क्या बोल रहा है वो, I am hard and brown on the outside, मतलब आउटसाइड मतलब बाहर से मैं हार्ड हूँ, सख्त हूँ और ब्राउन कलर का हूँ, और मैं सॉफ्ट होता हूँ, वाइट हूँ इनसाइड से, मतलब मैं अंदर से वाइट हूँ और सॉफ्ट हूँ, और बाहर से मैं कैसा हूँ? बड़ा कठोर हूँ और ब्राउन कलर का हूँ। ऐसा क्या होता है? कोकोनट। वेरी गुड। कौन सा होता है वो? कोकोनट होता है, ठीक है। अब देखो थर्ड में क्या है, आई एम अ वेजिटेबल, मैं एक सब्जी हूँ। I am pink in colour, मैं कलर में पिंक हूँ। I may also be white in colour, मैं कलर में वाइट भी हो सकती हूँ। इफ यू कट मी, अगर आप मुझे काटोगे, आई यू क्राई, मैं आपको रुला दूंगी। आई थिंक ये सुनकर काफियों को पता लग गया होगा कौन है वो, अनियन। जब हम अनियन को काटते हैं ना, आपकी मम्मा काटती हैं तो आंखों में से आंसू आ जाते हैं, क्योंकि उसके अंदर एक ऐसा केमिकल होता है। तो क्या बोल रहा है भाई, अगर आप मुझे काटोगे तो आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे, तो वो कौन सी है? अनियन है।
अब देखो अनियन मतलब प्याज, अनियन मतलब प्याज, ठीक है। अब जो लास्ट है उसमें क्या बोल रहे हैं, I am a fruit, I come in green और पर्पल। मैं एक फ्रूट हूँ और मैं ग्रीन भी हूँ और पर्पल भी हूँ, मैं कैसा भी हो सकता हूँ। और I come in a bunch, bunch माने कि गुच्छा, बंच मतलब गुच्छा। अब इससे आप लोगों को पता लग गया होगा वो क्या है, ग्रेप्स। यस वेरी गुड, वो क्या है, ग्रेप्स। ओके, ग्रेप्स मतलब कि अंगूर। अंगूर कैसे आते हैं, गुच्छे में आते हैं ना, तो बस वही यहाँ पे लिखा है, ठीक है। तो चलो आप लोग यहाँ पे चैप्टर हुआ कंप्लीट। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो, चैप्टर आप लोगों को समझ में आया हो। इसका नाम क्या था, the food we eat. यहाँ पे हम सब बच्चों ने यहाँ पर खाना मिलके खाया, ठीक है। ओके, जो भी आप लोगों के इससे पहले के चैप्टर्स आपकी मृदांग की बुक के, अगर आप लोगों ने उनकी वीडियो ना देखी हो तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे रखा है, आप लोग वहां से पूरी प्लेलिस्ट में जाकर सारी ही वीडियोस चेकआउट कर सकते हो। ओके बच्चों, चलो बाय बाय, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।